कि नमस्कार मैं हूं ब्रजेश कुमार और आप देख रहे हैं जन सागर नियोज विशेश राजी के दर्जा के मुद्धे पर एक बार फिर बिहार में बयान बाजी तेज हो गई है कुछ दिनों पहले निती आयोग की एक रिपोर्ट आई है जिसमें बिहार को पिछड़ा रा की अगलेश के दर्जा पिछड़े राजी को नहीं मिलेगा तो किसको मिलेगा जिश्क हो गया है कि एक बार फिर भी हार में बिशेश राजी के दर्जे वाले मुद्धे पर सियासी गलियारों में तेजी आ गई अब हर कोई अपनी अपनी प्रतक्रिया देने पर तुला हुआ है और सबसे पहले नितिस्कुमार है इसको बयान देते हुए नजर आया है आयो सुनते हैं बिहार को विशेष राजी का दर्जा मिलना चाहिए इस पर क्या करते हैं नितिस्कुमार अब सबसे पीछे हैं तब इस राज्य का दर्जा पिछडे राज्यों को अगर मिलेगा तब क्या फायदा होगा सबसे बड़ा फायदा होगा कि जो केंद्र और राज्य का शेयर है जो केंद्र की जितनी योजनाय सरकार की चलती है उसमें हो जाएगा नाइंटी 10 अभी 60 40 और 50-50 तब जैसे ही हो जायेगा दराज्च को कुछ और पैसा बचेगा उस पैसे से मिकास का और काम होगा तब गया जाएगा तो बहुत थीक हो जाएगा और विक्सीं हो जाएगा ज़िए अरूट ज्यारूरी है देख लिझे इसलिए अगर कोई बोलता है तो उनको को शक्ता समझ नहीं हो об N pen Life मी comparative जानता होगा इसलिilities आप पूछ आप पूछ दिये तो अच्छा कि बता दिये उसको सरकार की तरफ सेयर हमारे किसी को अगर नहीं है बात मोई सब्सक्रां की बात निन चाहिए यह कोई किसी के बारे मैं यहां से बोल रहा है वह कोई किसी के खिलाब बोल रहा है वो तो राजी के हित्वें बोल रहा है न और जो मान लिए कि केंदर की सहायता है तो मिलती ही है तो केंदर की और जो भी साहता है राध्य का वहीं कहा रहा है तो इन नाइटि टैन हो जाएगा तो राध्य की और पैसे की बच्षेथ होगी और दूसरे बह्तर गता। जाएगा तो यह बात कहा जा रहा है कि इसी लिए फिर भेज दिया गया एंसरा इन चीजों को गौर करें और जब हमारा सबसे पिछला राज है तो सबसे पिछला राज है